दोस्तों, क्या आप लोग ये जानते हैं कि भारत में 18 करोड़ से ज्यादा लोग गठिया के मरीज हैं? ये बीमारी आपको भी हो सकती है या आप इससे ग्रसित हैं। अगर वक्त रहते आपने इसका इलाज नहीं करवाया तो आपका पूरा जीवन बोझिल हो सकता है और ये हम बिल्कुल नहीं चाहते। तो आइए जानते हैं दुनिया के सबसे काबिल, कामयाब और व्यस्त हकीमों में से एक Hakim Suleman Khan साहब से कि जोड़ों का दर्द, गठिया आखिर क्यों हो जाती है, इसके पीछे के कारण क्या हैं?
देखिए, जोड़ों के दर्द तकरीबन सत्तर किस्म के होते हैं, लेकिन इसमें दो किस्में ऐसी हैं ये ज़्यादा तकलीफ़ देती हैं और मुश्किल से ठीक होती हैं। देखिए, एक तो हमारे जिस्म में यूरिक एसिड बढ़ जाता है। यूरिक एसिड एक नमक को कहते हैं और ये नमक जब हमारी किडनी ज़रूरत से ज़्यादा रोक लेती है इसे यूरिक एसिड को, तो ये हमारे खून में शामिल होकर हमारे जोड़ों पर जमने लगता है। जब भी ऐसा मरीज़ आराम करता है उस वक्त ये बहुत तकलीफ़ में आता है, क्योंकि जब आदमी एक्टिव रहता है, चलता फिरता रहता है तो इसको तकलीफ़ नहीं होती, लेकिन जब भी वो चार छः घंटे आराम करता है तो उसके ये हाथ ऐसे अकड़े रहते हैं, ऐसे मोड़ नहीं सकता और बहुत देर में उसमें वो एक्टिव होता है। गर्म पानी से धोए, थोड़ा चले फिरे, थोड़ा चाय पिए, थोड़ा टहले तो फिर ये ठीक हो जाता है। ये यूरिक एसिड की बीमारी होती है जो हाथ के जोड़ों या पैर के उंगलियों से शुरू होती है, फिर ये पूरे जिस्म को भी अपनी जद में ले सकती है। एक ये बीमारी और एक है गठिया, जिसे हम अपनी ज़बान में रूमेटॉइड आर्थराइटिस कह सकते हैं। ये भी रोग एक अजीब रोग है। इसमें क्या होता है कि हमारे अंदर एक रोग प्रतिरोधक शक्ति भगवान ने दी है जो हमारी हिफाजत करती है, बैक्टीरिया से, बीमारी से लड़ने में हमारी मदद करती है। किसी वजह से जब ये शक्ति, ये सेल्स, ये सेल्स हमारे ख़िलाफ़ हम पर ही हमला करने लगते हैं तो इसे गठिया आसान भाषा में या जोड़ों का दर्द, गठिया या आर ए पॉजिटिव का एक टेस्ट भी होता है, आपने देखा होगा डॉक्टर कहता है आर ए पॉजिटिव है, तो यही है गठिया, यही आर ए पॉजिटिव है, यही रूमेटॉइड आर्थराइटिस है।
ये एक मुश्किल काम है, वरना सारे रोग अच्छे से बहुत आसानी से अच्छे हो जाते हैं। इनमें पाँच छः महीने भी लग सकते हैं।
अब जानते हैं Hakim Suleman Khan साहब से वो रामबाण घरेलू नुस्खा और कौन सी है वो यूनानी दवाई जिसके इस्तेमाल से आपके जोड़ों का दर्द ना सिर्फ ठीक होगा बल्कि आपके शरीर में होने वाले किसी भी तरह के दर्द से आपको मिलेगा आराम।
इनको अगर जिसको यूरिक एसिड की परेशानी है तो उसको खट्टी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दें। नुस्खा सुन लीजिए, किसी को अगर यूरिक एसिड है तो अलसी को हल्का सा भून लें, दो तीन सौ ग्राम अलसी ले लें, हल्का सा भून लें, ज़्यादा नहीं भूनना, और फिर इसको पाउडर बना के रख लें। एक चम्मच अलसी खाएं, एक चुटकी उसमें नमक जैतून मिला दें या नमक जैतून पानी में मिला दें, इस पानी से खाएं। और दो चुटकी गोंद स्याह यानी आधा ग्राम गोंद स्याह, आप अनुमान लगा लें कितना होता है, दो चुटकी या आधा ग्राम गोंद स्याह, एक चम्मच अलसी और एक चुटकी नमक जैतून, एक गिलास पानी या दो गिलास पानी मिलाकर इससे खाया जाए। खाने के पश्चात, सुबह नाश्ते के पश्चात, रात को खाने के बाद। तो ये दोनों रोग, चाहे वो गठिया हो, चाहे ये यूरिक एसिड बढ़ गया हो, या कोई और जोड़ों का दर्द हो, घुटने का दर्द हो, नसों का दर्द हो, ये नुस्खा तकरीबन सत्तर किस्म के दर्द पर काम करता है।
दोस्तों, हकीम साहब से जुड़ के हजारों नहीं लाखों लोगों ने खुद को सेहतमंद बनाया है। एक ऐसी ही मरीज से आपको आज हम मिलवाएंगे जो बहुत ज़्यादा दर्द से परेशान थी, लेकिन हकीम साहब का घरेलू नुस्खा अपना के अब वो दर्द से राहत पा चुकी हैं।
मैम मेरे जो प्रॉब्लम है वो आर्थराइटिस है और मेरे को ये एक साल से ये प्रॉब्लम है और छः महीने से मैं यहाँ से दवाई ले रही हूँ, मुझे बहुत आराम है इसमें। और छः महीने पहले जो मैंने दवाइयाँ ली थी वो मैं एलोपैथिक ले रही थी, उससे मुझे कोई भी आराम नहीं था और भी ऑर्गन्स मेरे ख़राब हो रहे थे, जैसे मेरी स्किन ख़राब हो गई थी। तो डॉक्टर साहब ने मुझे सजेस्ट किया ऑर्थोपेडिक। उन्होंने कहा कि आप जो होम्योपैथी या यूनानी पैथी वाला कुछ भी आप मतलब ट्रीटमेंट लो, वहाँ से आप ट्रीटमेंट लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपकी जो ये आ, आ, मतलब जो आपकी ये बीमारी है इतनी जल्दी ठीक होने वाली नहीं है। अगर आप ये एलोपैथिक लेंगे तो आपको इसका गलत इफेक्ट आ सकता है आपकी बॉडी के अंदर। तो मैंने कहा ठीक है। तो मैं एक बार मैंने डॉक्टर साहब का प्रोग्राम देखा टीवी में, तो मैंने जब देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे लगा कि हाँ मैं इसको ट्राई कर सकती हूँ। जब मैंने इनको ट्राई किया, दवाई ली तो मुझे बहुत फ़र्क पड़ा और आज मैं इस स्टेज में हूँ। पहले मैं चलने में भी प्रॉब्लम हो रही थी मुझे, मेरी एंकल में दर्द था, मेरे हर एक जॉइंट्स में दर्द था।
आज मेरी यह हालत है कि मैं बहुत ईजीली स्टेयर्स भी चल चढ़ पा रही हूँ, बैठ भी पा रही हूँ, उठ भी पा रही हूँ। अदरवाइज़ मेरे से झुकना भी बड़ा मुश्किल हो रहा था, लेकिन अब मेरी जो कंडीशन है पाँच महीने से बहुत अच्छी है और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। दूसरी बात कि इसको दवाई खाने का जो तरीका है वो भी बहुत ईजी है, क्योंकि कैप्सूल फॉर्म में है तो ईजीली खाया भी जा सकता है। जैसे अगर हम अदर कुछ जैसे होम्योपैथी लें या अदर्स आयुर्वेदिक वगैरह लें, उन पे जो मोस्टली होते हैं फंके टाइप के होते हैं, जैसे चूरन टाइप का होता है, उसको खाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ये कैप्सूल फॉर्म में है तो बहुत ईजीली हम उसको खा सकते हैं और बहुत अच्छा है। हकीम साहब से मैं कहना चाहूँगी बहुत बहुत थैंक्स आपका कि आपने जो है अपनी दवाइयों का प्रचार किया और आपने हमें ट्रीटमेंट दिया। आज हम इस हालत में है कि अब चल फिर पा रहे हैं ढंग से, नहीं तो मेरी हालत इतनी ख़राब थी कि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि कभी बैठ बैठने के बाद में उठना मेरे लिए बहुत, बहुत मतलब इम्पॉसिबल वाली बात हो गई थी। और आज मैं ईजीली स्टेयर्स भी चढ़ रही हूँ, उतर रही हूँ और सारे काम अपने ईजीली कर पा रही हूँ। मैं बहुत बहुत थैंक्स बोलना चाहूँगी डॉक्टर साहब को।
तो दोस्तों, ऐसे ही आप लोग भी रख सकते हैं अपना ख्याल, आप लोग भी हो सकते हैं सेहतमंद, लेकिन उसके लिए आपको Hakim Suleman Khan साहब का सुझाव अपनाना होगा। नमस्कार।